Game over.
अगर बात आती है वीडियो एडिटिंग की तो उसमें green screen बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। और green screen का यूज़ कहाँ कहाँ पे किया जाता है? सबसे ज़्यादा तो इसका यूज़ हॉलीवुड की पिक्चर्स जो बनाई जाती है उसमें बहुत ज़्यादा यूज़ होती है, बॉलीवुड में भी और बहुत ही सारी टीवी सीरियल्स जो आती है उसमें भी इसका यूज़ होता है। यहाँ तक कि आपके यूट्यूब वीडियोस, अब तो इसका रील्स में भी यूज़ किया जाता है। लेकिन इसे एडिट कैसे किया जाता है वो भी एंड्रॉयड से। तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे आप एंड्रॉयड फ़ोन से कुछ इस तरीके का जो green screen videos होता है उसे आप कैसे green screen को रिमूव करके किसी भी बैकग्राउंड को लगा सकते हैं। तो सबसे पहले हम चलेंगे kinemaster एप्लीकेशन में एंड इसमें हम chroma key फीचर के मदद से जो green screen होता है उसे रिमूव करके किसी भी बैकग्राउंड को ऐड करके आपको दिखाएंगे। तो यहाँ पे मैं रफली 16.9 रेशियो पे किसी भी बैकग्राउंड को ऐड करता हूँ। 2-3 बैकग्राउंड मुझे यहाँ से ऐड करना है तो फटाफट मैं रफली यहाँ पे यूज कर ले रहा हूँ किसी भी बैकग्राउंड को। एंड मैंने यहाँ पे 3 बैकग्राउंड सेलेक्ट किया और फिर हमें जाना है लेयर्स वाले ऑप्शन में। तो सबसे पहले मैं इसे फिक्स कर लेता हूँ कि मुझे कितना ड्यूरेशन चाहिए, टाइमलाइन में कितना बड़ा होना चाहिए, वो सारी चीज़ें मैं यहाँ से फिक्स कर लेता हूँ। और मैंने पहले भी वीडियो जो kinemaster के ऊपर बनाया था जो ट्यूटोरियल, उसमें नहीं बताया था chroma key को, क्योंकि ये थोड़ा सा एक पॉइंट था मेरे लिए। और इसका यूज़ हॉलीवुड पिक्चर में इसलिए ज़्यादा होता है जिससे कि बहुत बचत होती है डायरेक्टर को। तो यहाँ पे हम chroma key इनेबल कर दिए एंड इस तरह से आपको सेटिंग्स करना है और फिक्स। न्यूज़ चैनल में भी इस तरह से जो एंकर होते हैं उस तरह यहाँ पे green screen पीछे होती है उनके, और वो फिर सब्जेक्ट होता है उनका जो उसको रखा जाता है आगे, यानी कि वो एक सब्जेक्ट होते हैं। अगर बात करें वीडियो एडिटिंग की तो उसकी लैंग्वेज में मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, या फिर फोटोग्राफी के लैंग्वेज में और वीडियोग्राफी, जो भी लैंग्वेज समझ लें <laughs> यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरह से आप chroma key फीचर का इस्तेमाल कर सकते हैं अपने kinemaster में। एंड अगर आप पीसी या फिर लैपटॉप से कर रहे हैं तो उसमें आप आफ्टर इफेक्ट, ऐसी बहुत सी सारी सॉफ्टवेयर है, फिल्मोरा, बहुत सी सारी सॉफ्टवेयर है जिसका यूज़ कर सकते हैं। और भी यहाँ पे एप्लीकेशंस भी बहुत सी सारी है, लेकिन kinemaster थोड़ा सा ज़्यादा इसका यूज होता है, इसके लिए मैं आप लोगों को kinemaster में बता रहा हूँ। एंड ये सभी जगह पे इसी तरह से वर्क करती है और कुछ इसमें एक्स्ट्रा नहीं किया जाता है।
तो बस आपको इजीली इसमें ऐड करना है एंड इसे इनेबल करना है। कोई कोई green screen डायरेक्ट आपके जो कलर जो सेटअप किए हुए हैं उससे मैच करता है, तो उसमें एक बार में ही हो जाता है। जैसे कि ये आपका जो बैकग्राउंड में कलर जो फिक्स यहाँ पे सेटअप किया गया है वो। अगर बात आती है कि आपका जो ये, अगर आप चाहते हैं कि विजुअल करना कि जो आपका कोई सब्जेक्ट जो green screen में ही है तो फिर कौन से कलर का यूज होगा, तो वैसे स्थिति में आपको जो बैकग्राउंड होगा वो हो जाएगा ब्लू कलर का। आप कोई भी ब्लू कलर का इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपका फोरग्राउंड सब्जेक्ट green screen हो, यानी कि ग्रीन हो, ठीक है, सॉरी स्क्रीन नहीं, वो ग्रीन कलर का हो, तो फिर वैसे स्थिति में आपको ब्लू कलर का यूज़ करना है, ठीक है। तो इस तरह से सब्सक्राइब वाले को भी मैं green screen में यूज़ कर रहा हूँ। एंड बैकग्राउंड नॉइस के लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ क्योंकि अभी जो जहाँ पे हूँ यहाँ पे बैकग्राउंड नॉइसेस बहुत ज़्यादा आ रही है। वैसे तो मैं ऑडियो एडिटिंग में मेंशन करूँगा इसे। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से आपको कर लेना है। और यहाँ पे एक फ़ीचर मिलती है जिसका नाम है डिटेल कर्व, एंड इसमें आप डिटेल कर सकते हैं, जो आपका सब्जेक्ट है उसे डिटेल कर सकते हैं, एंड जो बैकग्राउंड है उसे आप इजीली जो green screen का बैकग्राउंड है उसे रिमूव कर सकते हैं। तो बहुत ही इसे यूज़ करना बहुत ही ईजी है। एंड आप यहाँ से चेक कर सकते हैं कि कुछ एक्स्ट्रा पार्ट जो छूट गया है वो आप इसमें आके चेक कर सकते हैं मास्क वाले ऑप्शन में। इसमें आपको क्लियरली दिख जाएगा क्योंकि यहाँ पे ब्लैक एंड वाइट में आपको विजुअल होता है और उससे आप पकड़ सकते हैं कि क्या मेरा कुछ एक्स्ट्रा पार्ट या फिर जो क्वालिटी है वो लॉस हो रही है, तो वो सारी चीज़ें आपको यहाँ से पकड़ में आ जाएगी। यही काम हम अगर आफ्टर इफेक्ट से करते हैं तो वो वहाँ पे परफेक्टली कर पाते हैं एंड उसमें थोड़ा सा भी पता नहीं चलता है। और बहुत सी ऐसी VFX videos होती है जिसमें इसका यूज़ किया जाता है एंड बहुत से डायरेक्टर को इससे बचत है, जैसा कि मैंने बताया। तो वो इसलिए कि बहुत बड़ी बड़ी फिल्म बनती है, उसमें अगर green screen का यूज़ ना करें तो पता नहीं डायरेक्टर का कितना बड़ा नुकसान हो जाएगा, क्योंकि हर चीज़ खरीद के नहीं किया जाए तो मतलब मूवी ही नहीं बनेगी भाई, मूवी ही नहीं बनेगी। तो वैसे स्थिति में green screen का यूज़ किया जाता है एंड ये काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है इसका यूज़। एंड आप अपने यूट्यूब सेटअप अगर चाहते हैं, आपके पास पैसा नहीं है, बजट नहीं है उतना, तो आप बैकग्राउंड सेटअप कर सकते हैं एंड उसे एडिट कर सकते हैं। So thank you for watching. और इस तरह से अगर आपका एडजस्टमेंट भी करना है, अगर कुछ कलर वगैरह चेंज करना है तो आप कर सकते हैं, जो कि बिल्कुल ही ईजी है और कुछ इसमें होता नहीं है। और बस अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।